बच्चों, अभी तक आपने व्यवसाय क्या है, उसकी प्रकृति क्या है, उसका अर्थ क्या है और वो कितने प्रकार के होते हैं ये जाना, जिसमें आपने एकल स्वामित्व से लेकर के साझेदारी से लेकर के जो है कंपनी निर्माण तक की सारी जानकारी जिसमें आपने प्राप्त की। आज हम बीएसटी को और आगे बढ़ाते हुए हम अपना नया जो चैप्टर है वो स्टार्ट करते हैं, जो कि है लघु व्यवसाय। लघु यानी छोटा, जिसे हम स्मॉल कहते हैं इंग्लिश में, और व्यवसाय जैसे बिजनेस। अब लघु व्यवसाय होते क्या हैं, या आपने कभी इन्हें जाना है? जी हाँ, बिल्कुल, आपने इन्हें सुना भी है और जाना भी है। आज हम इसके बारे में डिटेल में चर्चा करेंगे। लघु व्यवसाय के अगर हम कुछ उदाहरण देखें तो आप जैसे कि स्क्रीन पर देख सकते हैं कि आप यहाँ पे एक चित्र देख रहे हैं जिसमें कि कुछ स्त्रियाँ हैं या महिलाएँ हैं, वो क्या कर रही हैं, अचार पापड़ बना रही हैं। दूसरे पिक्चर में आप देख रहे हैं जहाँ पर ये जो कुछ महिलाएँ हैं, या हम लेबर्स कह सकते हैं, जो कि बीड़ी बनाने का काम कर रहे हैं। साथ ही साथ अगर आप नेक्स्ट पिक्चर में देखें तो यहाँ पे कुछ अगरबत्ती बनाने का या मोमबत्ती बनाने का या ऐसे कुछ शिल्पकारी या दस्तकारी के काम हो रहे हैं। तो जब हम इन सारे पिक्चर्स को देखते हैं तो हम ये सोचते हैं कि ये व्यवसाय किस तरीके के व्यवसाय हैं। तो बिल्कुल सही सोच रहे हैं आप। ये जो कुछ उदाहरण मैंने आपके सामने लाए हैं, ये जो व्यवसाय हैं लघु व्यवसाय के अंतर्गत आते हैं। अब हम सबसे बड़ा सवाल होता है कि जो लघु व्यवसाय है उसको किस तरीके से परिभाषित किया जाए। तो बहुत ही सिंपल सा फंडा है। जैसे कि आपने कुछ उदाहरणों के माध्यम से देखा कि लघु व्यवसाय कुछ एग्जाम्पल से किस तरीके से समझ सकते हैं। तो अगर हम इन्हीं उदाहरणों से इसको परिभाषित करने की कोशिश करें या उसको प्रयास करें तो हम कह सकते हैं कि ये ऐसे व्यवसाय होते हैं जिसमें जो कैपिटल लगने वाला है या जो पूंजी लगने वाली है वो उसकी मात्रा कम हुई। साथ ही साथ क्या दिख रही है हमें चीज़ें, इनका जो आउटपुट वैल्यू है यानी उत्पादन की जो कीमत है वो भी कम होगी, इनमें जो उत्पादन की मात्रा है वो भी कम होगी और साथ ही साथ जो है ये इनमें जो श्रमिक इस्तेमाल होंगे उनकी संख्या भी सीमित होगी। तो अगर हम एक बहुत अच्छी भाषा में इसे परिभाषित करें तो वो कुछ इस प्रकार हो सकती है, जैसे कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं।
इसका अभिप्राय ऐसे व्यवसाय है जिसका स्वामित्व एवं संचालन जो होता है स्वतंत्र रूप से होता है और कर्मचारियों की संख्या व बिक्री की मात्रा के मापदंड को पूरा करता है। इसे हम और अच्छी तरीके से समझने की कोशिश करें तो ये कुछ चार चीज़ों पर निर्भर करता है जिसे हम उनके प्राथमिक मापदंड कह सकते हैं, जिसे हमने जिसकी चर्चा मैंने थोड़ी देर पहले की। इसे बहुत अच्छी भाषा में अगर इन मापदंडों को हम समझें तो वो चार मापदंड कुछ इस प्रकार से हैं जैसे कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं। पहला मापदंड होता है कि विनियोजित पूंजी की मात्रा, यानी जो कैपिटल है, इन्वेस्टमेंट है ना, जो हम इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं, वॉल्यूम ऑफ कैपिटल कितना लग रहा है। दूसरा, उत्पादन का मूल्य। तीसरा, उत्पादन की मात्रा और चौथा, श्रमिकों की संख्या। तो ये जो चारों मापदंड हैं वो डिसाइड करते हैं कि जो व्यवसाय है वो लघु व्यवसाय है कि नहीं और लघु व्यवसाय के अंतर्गत वो किस प्रकार का व्यवसाय है। अब हम लघु व्यवसाय के अर्थ को एमएसएमई के द्वारा परिभाषित करने की या एमएसएमई एक्ट 2006 के अंडर समझने की कोशिश करते हैं। अब ये एमएसएमई क्या है? एमएसएमई को अगर हम फुल फॉर्म में समझें तो इसे कहते हैं micro small and medium enterprises development act 2006। सूक्ष्म, लघु, अति सूक्ष्म एंटरप्राइजेस डेवलपमेंट एक्ट के अंतर्गत अगर हम इसके वर्गीकरण को देखें तो उपक्रम के वर्गीकरण को दो भागों में विभाजित किया गया है, जो कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं। यहाँ पे आप देख रहे हैं कि उपक्रम जो है दो भागों में विभाजित है। पहला भाग जो है निर्माणी उपक्रम है यानी मैन्युफैक्चरिंग यूनिट, और दूसरा है सेवा उपक्रम, सर्विस एंटरप्राइज। अब निर्माणी उपक्रम में आप देखते हैं कि यहाँ पे प्लांट एवं मशीनरी में विनियोग का अधिकतम सीमा हम इसको देखेंगे, और उसी तरीके से हम सेवा उपक्रम में देखें तो वहाँ पर यंत्रों के विनियोग की अधिकतम सीमा को देखेंगे। तो कुछ डेटा हम देखते हैं और उस बेसिस पे एनालिसिस करने की कोशिश करते हैं कि सूक्ष्म, लघु और मध्यम किस तरीके से डिसाइड होंगे। अगर जो विनियोग कैपिटल है या विनियोग की जाने वाली पूंजी है उसकी मात्रा 25 लाख हो निर्माणी उपक्रम में और सेवा उपक्रम में 10 लाख हो, तो ये जो व्यवसाय होगा वो सूक्ष्म व्यवसाय होगा, जिसे हम माइक्रो बिजनेस कहेंगे या माइक्रो एंटरप्राइज कहेंगे। उसी तरीके से अगर निर्माणी उपक्रम में ये जो विनियोग की जाने वाली जो कैपिटल है या पूंजी है उसकी जो संख्या या मात्रा पाँच करोड़ होगी। और साथ ही साथ अगर सेवा उपक्रम में देखें, यहाँ पे जो विनियोग करने वाली जो सीमा है वो दो करोड़ होगी, तो यहाँ पर लघु व्यवसाय होगा। और आगे बढ़ते हैं तो हम देखते हैं कि यदि निर्माणी उपक्रम में जो हम कैपिटल इन्वेस्ट कर रहे हैं या पूंजी पूंजी लगा रहे हैं, उसकी जो सीमा है वो जो है आठ करोड़ है। और उसी तरह हम आगे बढ़ते हैं सेवा उपक्रम में, वहाँ पे जो कैपिटल इन्वेस्ट हो रहा है उसकी जो सीमा है पाँच करोड़ है। तो इस स्थिति में यहाँ पर जो व्यवसाय होगा, अंतिम स्थिति की हम चर्चा कर रहे हैं, यहाँ पे मध्यम होगा। तो इस फिगर के माध्यम से या इस डिस्क्रिप्शन के माध्यम से ये क्लियर है कि कितनी पूंजी लगाई जाए। ये अधिकतम से अधिकतम है जो हम आपको संख्या बता रहे हैं, ये अधिकतम है। अगर इतनी इतनी मात्रा में पूंजी लगाई जाती है तो हम उस व्यवसाय को परिभाषित कर सकते हैं कि ये सूक्ष्म है, लघु है या मध्यम है। अब ये जो लघु व्यवसाय हैं, सबसे बड़ी बात है ये क्यों ज़रूरी है और कहाँ होते हैं। जैसे कि आप जानते हैं कि लघु व्यवसाय जो है हर देश में होते हैं। कोई भी ऐसा देश नहीं है जहाँ पर उनका खुद का लघु व्यवसाय ना हो। और ऐसा क्यों है? वो ऐसा इसलिए है क्योंकि ये जो व्यवसाय हैं वो व्यवसाय अपने देश को दूसरे देश से अलग करते हैं, उसमें कुछ यूनिकनेस रहती है, है ना, हम कह सकते हैं कुछ अलग होता है। दूसरी चीज़ें, ये जो व्यवसाय होते हैं वो अपने देश की आर्थिक जो व्यवस्था है उसको मजबूत करने में मदद करते हैं। अब कैसे करते हैं, सवाल ये है। अब देखिए, अगर हम इंटरनेशनल लेवल पे बिजनेस करते हैं तो क्या होता है, उन पर इंटरनेशनल दबाव होता है, ठीक है। अंतर्राष्ट्रीय रूप से अगर हम व्यवसाय की बात करें तो किसी व्यवसाय को चलाने के लिए एक दबाव बना होता है, जिस दबाव को वहन करते हुए आगे व्यवसाय बढ़ाना पड़ता है। अब यदि वो जो प्रेशर आ रहा है अगर वो बाहरी देश का हुआ तो इससे हमारे देश की आर्थिक स्थिति पर प्रभाव पड़ता है। लेकिन यही अगर व्यवसाय खुद यानी स्वयं के देश का हो तो, तो उस पर नियंत्रण हम स्वयं रख सकते हैं या देश की सरकार रख सकती है, जिससे क्या होगा, वो डेवलप होगा यानी आगे बढ़ेगा और साथ ही साथ देश की आर्थिक व्यवस्था भी आगे बढ़ेगी। अब जब देश की आर्थिक व्यवस्था आगे बढ़ेगी तो बहुत सारी चीज़ें हैं, जैसे कि बेरोज़गारी हुई, कृषि पर पड़ने वाला भार हुआ, ये सारी चीज़ें वो हटेंगी और देश की आर्थिक व्यवस्था मजबूत होगी।
तो जैसे कि हम चर्चा कर रहे थे कि हर एक देश जो है या हर एक कंट्री जो है उसका स्वयं का एक लघु व्यवसाय है। जैसे कि अगर हम अपने देश की बात करें, क्योंकि हम लोग एक अंडर डेवलप्ड कंट्री हैं, है ना, कह सकते हैं कि हम अभी भी डेवलपिंग कंट्री है, बहुत अच्छे तरीके से अगर हम अच्छे शब्दों में कहें तो ये कह सकते हैं। तो अगर हम डेवलपिंग कंट्रीज़ की बात करें तो जैसे कि हमारा देश है, हम आज भी डेवलप कर रहे हैं। यहाँ पर हम क्या कर रहे हैं, अभी भी जो देश पहले से डेवलप हो चुके हैं उनकी बराबरी करने की कोशिश कर रहे हैं। साथ ही साथ ये जो लघु व्यवसाय हैं ये हमारे देश को या हमें मदद कर रहे हैं कि हम उनकी बराबरी तक पहुँच सकें। इसके अलावा ये जो लघु व्यवसाय हैं वो क्या करते हैं, ये अपने आप में देश को यूनिक बनाने में मदद करते हैं। देश की वस्तुओं को दूसरे देश की वस्तुओं से अलग, आकर्षक और भिन्न बनाने में मदद करते हैं। अब कैसे? फॉर एग्जाम्पल अगर हम आपको बताऊं तो जैसे कि आप जानते हैं कि हमारे देश में अलग-अलग प्रदेशों में अलग-अलग तरह के कपड़े, स्पेशली साड़ियाँ अगर हम देखें, ठीक है, बनारस की साड़ी, साउथ की सिल्क, ये सारे अलग-अलग चीज़ें मिलती हैं। तो ये एक अट्रैक्शन है। ये हम केवल नेशनल लेवल पे हमारे देश की स्त्रियां ही नहीं इन परिधानों को पहनती, बल्कि जो बाहर से लोग आते हैं वो भी इस तरीके के परिधान को पसंद करते हैं, क्योंकि यहाँ पर इतनी विविधता यानी डिवर्सिटी पाई जाती है। ये तो एक प्रकार मैंने आपको एक उदाहरण में बताया। इसके बाद अगर मैं एक और ऐसे ही उदाहरण की चर्चा करूं तो आपने अगर देखा होगा, कभी आप आगरा गए होंगे, ठीक है, या जबलपुर गए होंगे, तो वहाँ पे संगमरमर के जो खूबसूरत से मोमेंट्स आपको छोटे-छोटे एक आ, कह सकते हैं जो सजाने के लिए रखे होते हैं चीज़ें, वो आपको मिलेंगी, जैसे कि आप स्क्रीन पर देख रहे हो। आप जैसे ही आगरा जाएंगे, वहाँ पे पास की दुकानों में ताजमहल की छोटे-छोटे प्रारूप संगमरमर के बने हुए, वो क्या करते हैं, उसको परिभाषित करते हैं। तो जैसे ही पर्यटक आते हैं वो उस सुंदर दृश्य से, उस सुंदर कलाकृति से प्रभावित होते हैं और उसको खरीदते हैं। तो ये इससे समझ में आता है हमें कि किस तरीके से बाहर का जो पैसा है वो छोटे रूप में ही सही लेकिन हमारे देश में वापस आ रहा है। साथ ही साथ अगर हम छत्तीसगढ़ की बात करें तो जशपुर एरिया में जो कलाकृति होती है, जैसे कि आप बहुत अच्छी तरीके से जानते हैं, साथ ही साथ हमारे देश के ऐसे बहुत से इंटीरियर और हमारे प्रदेश के स्वयं में ऐसे बहुत से गांवों के अंदर ऐसी एक्टिविटीज़ या क्रियाएं होती हैं या ऐसे छोटे व्यवसाय पनप रहे हैं जो कि अपने आप में यूनिक हैं, अलग हैं। वो हमारे देश को बहुत अच्छे तरीके से प्रेजेंट करते हैं। अगर उदाहरण की तरफ पे हम और अधिक समझने की कोशिश करें तो सुंदर सुंदर बांस की कटोरियाँ बनाना, जैसे कि आप देखते हैं कि टोकरियों में कितने सुंदर तरीके से सजाया जाता है। अब ये टोकरियाँ विदेशों से ना आकर के अपने ही देश में बन रही है, वो भी इतने खूबसूरत तरीके से।
आपने कई बार कई घरों में ये भी देखा होगा कि डाइनिंग टेबल पर खूबसूरत टोकरियों में फलों को सजाया जाता है। अब ये टोकरियाँ कितनी आकर्षक होती हैं। इसके अलावा आपने ये भी देखा होगा कि आजकल फैशनेबल गिफ्ट्स का ट्रेंड है, जिससे कि बहुत सुंदर बांस की टोकरियों में बंद करके या ड्राई फ्रूट्स को जो है एक अलग तरीके से पैकेजिंग करके, जो कि यहाँ पे जो रॉ मटेरियल है, कच्चा माल उपलब्ध है, उनका इस्तेमाल करके बहुत सुंदर और आकर्षक तरीके से सजा करके उनको विक्रय किया जाता है। तो ये एक लघु व्यवसाय के अंतर्गत ये छोटी-छोटी चीज़ें आती हैं। इनमें आप मोमबत्ती के व्यवसाय को ले सकते हैं, अगरबत्ती के व्यवसाय को ले सकते हैं, माचिस उद्योग को ले सकते हैं और भी ऐसी कई चीज़ें हैं जिनको आप इनके अंतर्गत ले सकते हैं। और जिस तरीके से हमने एमएसएमई एक्ट या एमएसएमई एंटरप्राइज डेवलपमेंट एक्ट 2006 के अंतर्गत समझा कि कितनी पूंजी को अधिकतम निवेश किया जाए, तो हम यह डिसाइड कर सकते हैं कि ये व्यवसाय सूक्ष्म है, लघु है, मध्यम है। ये डिपेंड करता है कि उस पर कैपिटल यानी पूंजी कितनी लगाई गई है। तो अगर हमारा कॉन्सेप्ट हम समझे तो लघु व्यवसाय का एक अच्छे कॉन्सेप्ट को क्लियर करते हुए हम कह सकते हैं कि लघु व्यवसाय वे व्यवसाय होते हैं जहां पर संचालन और नियंत्रण जो होता है वो व्यवसायी के स्वयं के हाथ में होता है। साथ ही साथ इसमें जो लगने वाली पूंजी है वो भी उसकी मात्रा भी कम होती है और साथ ही साथ यहाँ जो कर्मचारियों की संख्या है वो भी सीमित होती है। कई बार जो होते हैं ये लघु व्यवसाय मशीन्स पे डिपेंड करते हैं, लेकिन कई बार क्या होता है ये केवल जो होते हैं मशीनों पे डिपेंड ना करते हुए ये साथ ही साथ एकदम मैनुअल होते हैं। मैनुअल मतलब श्रमिकों पर आधारित होते हैं। अब जैसे कि आप जानते हैं जो हमारा देश है वो कृषि प्रधान देश है, ठीक है, तो पूरे समय जो है कृषि पर दबाव बना रहता है। अब इस कृषि पर दबाव को हटाने के लिए क्या करना ज़रूरी है? हर समय तो कृषि जो है लोगों को जो है कह सकते हैं उनके जीवन यापन के लिए धन नहीं दे सकती, क्योंकि कृषि का भी एक समय है, एक मौसम है हर फसल का, तो उस समय वो व्यक्ति क्या हो जाते हैं, बेरोजगार जाते हैं। तो ये जो लघु व्यवसाय होते हैं उनको रोजगार भी प्रदान करते हैं, जिससे कि क्या होता है, देश की आर्थिक स्थिति सुधरती है। अब हमने लघु व्यवसाय को अपने देश के साथ जोड़कर डिटेल में समझ लिया है और ये भी जान लिया है कि जो लघु व्यवसाय हैं उसको उपक्रम के वर्गीकरण के आधार पर और उनमें पूंजी निवेश के आधार पर हम कितने अच्छे तरीके से वर्गीकृत कर सकते हैं, साथ ही समझ सकते हैं। आइए अब हम देखते हैं कि उद्योगों का वर्गीकरण कैसे होता है।
उद्योगों का जो वर्गीकरण है बेसिकली आठ तरीके से किया गया है। इसे दो भागों में बांटा जाता है, ट्रेडिशनल और मॉडर्न। जो छह हैं वो ट्रेडिशनल में आ जाते हैं और जो दो कंटेंट हैं इसके हम कह सकते हैं या एलिमेंट हैं इसके, वो जो होते हैं वो मॉडर्न में आते हैं। आइए हम इसे और डिटेल में जानने की कोशिश करते हैं कि ये वर्गीकरण कैसे किया जाता है। हम उद्योगों के वर्गीकरण को देख रहे थे, इसमें आठ जो हैं भागों में इसे वर्गीकृत किया गया है। पहला जो वर्गीकरण हम देख रहे हैं जिसे हम कहते हैं लघु स्तरीय उद्योग यानी स्मॉल स्केल इंडस्ट्री। अब ये जो होते हैं, ये जो लघु स्तरीय उद्योग हैं, ये फैक्ट्री एक्ट यानी कारखाने के जो एक्ट है बना हुआ है उस पर आधारित होता है। इसमें जो लगने वाली पूंजी है वो 25 लाख से अधिक लेकिन 5 करोड़ से कम होती है। अब ये जो लघु स्तरीय उद्योग है वो किस बेसिस पे काम करता है या उसके उद्देश्य क्या होते हैं? सिंपल सी चीज़ें हैं कि ये जो लघु स्तरीय उद्योग है वो पहला तो श्रम प्रधान होता है, दूसरा यहाँ उत्पादन का पैमाना भी छोटा होता है, तीसरी चीज़ होती है कि इसमें पूंजी निवेश जो होती है वो भी कम मात्रा में होती है, छोटी होती है हम कह सकते हैं। फिर उसके बाद होती है श्रमिकों की संख्या, यहाँ पे जो श्रमिकों की संख्या होती है वो भी सीमित होती है और मशीनों को बिजली से चलाया जाता है। अब क्योंकि ये कारखाने के एक्ट पे डिपेंड करता है, यानी कारखाना एक्ट, फैक्ट्री एक्ट पे ये होल एंड सोल होता है या उस पर बेस्ड होता है, तो यहाँ पे मशीनों का यूज़ होना आवश्यक है। आगे हम दूसरे वर्गीकरण की तरफ चलते हैं। जो दूसरा वर्गीकरण है वो है सहायक लघु उद्योग इकाई यानी ऑक्सिलरी स्मॉल इंडस्ट्री यूनिट। इसमें जो भी उत्पादन किया जाता है वो एक कच्चे माल की तरह उत्पादित होता है, ठीक है, और इसके उत्पादन का जो 50% भाग होता है वो उसके दूसरी इकाई जिसे हम पेरेंट कह सकते हैं, बड़ी यूनिट होती है, ठीक है, उसको शिफ्ट किया जाता है या दिया जाता है। अब क्योंकि ये जो सहायक लघु उद्योग होते हैं वो उनके पेरेंट एंटरप्राइज के लिए या पेरेंट इंडस्ट्री के लिए रॉ मटेरियल बनाते हैं या कच्चा माल बनाते हैं और वो अपना 50% से भी ज़्यादा क्या करते हैं, रॉ मटेरियल अपने पेरेंट यूनिट को देते हैं, तो इसीलिए इसे सहायक लघु उद्योग कहा जाता है। आगे बढ़ते हैं, जिसे तीसरा है जिसे हम कहते हैं निर्यात प्रधान इकाइयाँ, इसे हम इंग्लिश में कहते हैं एक्सपोर्ट ओरिएंटेड यूनिट। इसमें क्या होता है, इसमें जो भी उत्पाद बनता है या जो भी प्रोडक्ट बनता है 50 प्रतिशत से अधिक जो है उसको एक्सपोर्ट किया, कर दिया जाता है। अब क्योंकि ये बहुत बेनिफिशियल होता है, इसीलिए इस तरीके के बिजनेस को सरकार के द्वारा कुछ अनुदान दिए जाते हैं। आगे बढ़ते हैं और चौथे वर्गीकरण की तरफ को देखते हैं। चौथा वर्गीकरण कहता है कि महिला उद्यमी उद्योग यानी वुमेन एंटरप्रेन्योर इंडस्ट्रीज। इसमें क्या होता है कि इसमें कुछ महिलाएं मिलकर के इस तरीके के उद्योग को चलाते हैं, जैसे कि आप अचार पापड़ देख सकते हैं और भी ऐसे कई उदाहरण ले सकते हैं जो कि महिलाओं के द्वारा चलाए जाते हैं। तो इस तरीके उद्योगों में बात इतनी होती है कि जो भी महिला इस व्यवसाय को चला रही हैं या महिलाओं का समूह इस व्यवसाय को जो चला रहा है, उसमें जो लगने वाला उनका धन है वो इक्यावन प्रतिशत से कम नहीं होना चाहिए। ये बेसिक इसका फंडा होता है। आगे बढ़ते हैं और अगले वर्गीकरण को देखते हैं जो कि है लघु स्तरीय सेवा तथा व्यवसाय उद्यम, small scale service and business industries. इसमें क्या होता है, जो मशीन या प्लांट है उनमें ये जो होती है एक स्थायी संपत्ति, जैसे कि आप जानते हैं ये जो स्थायी संपत्तियां हैं इनकी जो वैल्यू होती है वो 10 लाख तक सीमित होती है। अगर इसी को आगे कॉन्सेप्ट को बढ़ते हुए हम अगले वर्गीकरण को देखें तो अगला वर्गीकरण कहता है अति लघु क्षेत्र यानी टाइनी इंडस्ट्रीज। यहाँ पर जो होता है, जो इनका इन्वेस्टमेंट होता है या पूंजी निवेश किया जाता है वो लगभग 25 लाख होता है, ठीक है। और यहाँ पर जो निवेश किया जाता है इसके साथ-साथ यहाँ पे इन्हें शासन के द्वारा या सरकार के द्वारा भी अनुदान प्राप्त होता है। साथ ही साथ इन तरह के उद्योगों को बढ़ाने के लिए सरकार जो है अलग तरीके से मदद करती है, सब्सिडीज़ प्रोवाइड करती है। आगे हम देखते हैं अगला वर्गीकरण। अगला वर्गीकरण कहता है सूक्ष्म व्यवसाय के उद्यम यानी मिसलेनियस बिजनेस एंटरप्राइज। इसमें जो लगने वाली राशि होती है वो 1 लाख तक की होती है, उससे ज़्यादा ऊपर नहीं बढ़ सकते। और अंतिम होता है कुटीर उद्योग यानी कॉटेज इंडस्ट्री, जो अब बहुत अच्छे तरीके से जानते हैं कि कॉटेज इंडस्ट्रीज़ क्या है, कि जहाँ पर छोटी-छोटी मात्रा में काम किया जाता है, यहाँ श्रमिकों की संख्या लिमिटेड होती है, ये टोटली लेबर बेस्ड होता है, यहाँ मशीनें नहीं यूज़ होती। तब जब टोटल लेबर बेस्ड है, यहाँ पे जो रॉ मटेरियल है उसको ख़रीदा जाता है और रॉ मटेरियल जो है श्रमिकों को यानी कच्चा माल श्रमिकों को दिया जाता है। यहाँ पे जो लगने वाला धन है या लगने वाली पूंजी है उसकी संख्या भी, उसकी जो मात्रा है या हम पूंजी को कह सकते हैं वो कम मात्रा लगाई जाती है। और साथ ही साथ ये टोटली जो होता है वो मशीनों पर ना डिपेंड करके वो पूरा पूरी तरीके से श्रमिकों पर डिपेंड करता है।
तो इस तरीके से हम कह सकते हैं कि ये जो वर्गीकरण है वो आठ भागों में विभाजित है, जिसमें से दो यानी हम एक्सपोर्ट ओरिएंटेड यूनिट को और साथ ही साथ स्मॉल स्केल इंडस्ट्री को मॉडर्न वर्गीकरण में विभक्त करते हैं और बाकी बचे हुए छः जो वर्गीकरण है उनको ट्रेडिशनल के अंतर्गत हम लेते हैं। तो बच्चों इस तरीके से आपने जो है लघु व्यवसाय क्या है उसके कॉन्सेप्ट को जाना, एमएसएमई एक्ट 2006 के अंतर्गत उसको किस तरीके से परिभाषित किया गया है, साथ ही साथ उनका वर्गीकरण कैसे है वो जाना, और उसके बाद उद्योगों के वर्गीकरण को जाना कि उद्योगों को किन बेसिस पे वर्गीकृत किया गया है, जिसे आपने जाना कि इसे दो बेसिस मॉडर्न और ट्रेडिशनल बेसिस पे वर्गीकरण किया गया है, जिसमें जो छः हैं वो ट्रेडिशनल वर्गीकरण के अंतर्गत आते हैं और जो दो हैं वो मॉडर्न वर्गीकरण के अंदर आते हैं।